हेलो स्टूडेंट्स, और आप कैसे हैं? देखिए, आज का ये जो वीडियो है इसमें lecture two engineering mathematics differential equation ये टॉपिक है। और इस Differential Equation के भी दो टाइप और हैं, और वो क्या है? एक है आपका Linear Differential Equation क्या होती है, और दूसरा टाइप एक Non Linear Differential Equation क्या होती है। तो इसको भी समझना ज़रूरी है, ठीक है। तो Differential Equation में एक तरह से Differential Equation के ये दो टाइप हैं कि linear differential equation and non linear differential equation, ये क्या होती हैं इनको भी हम समझाते हैं। और इससे पहले जो वीडियो है जो गया है उसमें मैंने क्या बताया था कि वहाँ अलग टाइप बताए थे Differential Equations के। ऑर्डिनरी Differential Equation क्या होती है, पार्शियल Differential Equation क्या होती है, उसके बारे में समझाया था। अब हम Linear Differential Equation क्या है और Non Linear Differential Equation क्या है, इसके बारे में मैं आज आपको पहले इन दोनों में क्या डिफरेंस है उसको समझा देते हैं, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहले तो कोई भी आपका जो इक्वेशन है उसको आप सबसे पहले तो ये चेक करिए कि वो पॉलिनोमियल फॉर्म में है या नहीं है। अगर वो डेरिवेटिव के पॉलिनोमियल फॉर्म में है तभी हम उसको चेक करेंगे कि ये लीनियर है या नॉन लीनियर है, ठीक है ना। पहले तो इस बात को कंफर्म करें, ठीक है। और वो पॉलिनोमियल किसका होगा? डेरिवेटिव का। तो अगर इक्वेशन उसमें पॉलिनोमियल फॉर्म में नहीं, कोई रेडिकल साइन है या आपका किसी का होल पावर में फ्रैक्शन है, तो उसको पहले फ्रैक्शन और रेडिकल साइन से पहले आप फ्री करिए इक्वेशन को और इस पॉलिनोमियल फॉर्म में कन्वर्ट करिए। उसके बाद हम उसमें ये चेक करेंगे लीनियर है या ये इक्वेशन नॉन लीनियर है, ठीक है। तो अब ये बहुत ही इसमें बारीकी का डिफरेंस है, ठीक है ना, तो इसको समझना बहुत ज़रूरी है। तो पहले मैं Linear Differential Equation क्या होती है, ठीक है ना, तो देखिए जरा, Linear Differential Equation हम किसे कहते हैं। तो मैं इस पहले इस जनरल जो फॉर्म है मैंने यहाँ लिखा है इसका general polynomial form of differential equation, इसी से मैं पहले इसको समझा देता हूँ, ठीक है, कि हम Linear Differential Equation किसे कहते हैं। तो देखिए, पहली बात तो यह है कि ये आप, ये तो आप क्लियर है ही आपके कि कोई भी जो डेरिवेटिव है इसमें ऊपर वाला जो वेरिएबल है वो डिपेंडेंट वेरिएबल है और नीचे वाला जो वेरिएबल है वो आपका इंडिपेंडेंट वेरिएबल होता है, ये क्लियर है हर ये मैंने पहले बता दिया, ठीक है ना। तो Linear Differential Equation की पहचान क्या है कि पहले तो उसको पॉलिनोमियल में कन्वर्ट करना है, दूसरा उसमें जो डेरिवेटिव है, जैसे एक ये डेरिवेटिव है, एक ये डेरिवेटिव है, एक ये डेरिवेटिव है, एक डेरिवेटिव है, इन सारे डेरिवेटिव का जो कोफिशिएंट है, जैसे यहाँ P1 है, ये P2, P, ये सॉरी, ये P नॉट है, ये P1 है, ये P2 है, मतलब ये जो कोफिशिएंट है ये जो है या तो कांस्टेंट होना चाहिए या आपका इंडिपेंडेंट वेरिएबल के साथ उसका प्रोडक्ट होना चाहिए। ये कंडीशन क्या मैंने बोला? इंडिपेंडेंट वेरिएबल मतलब नीचे वाला जो वेरिएबल है। अब नीचे x भी हो सकता है, नीचे y भी हो सकता है, नीचे t भी हो सकता है, नीचे s भी हो सकता है, कोई भी अदर वेरिएबल हो सकता है जो नीचे जो दे रखा है, जिस नीचे का मतलब है जिसके रेस्पेक्ट में हो रहा है, जिसके रिगार्ड में डेरिवेट, अ, अ, आपका डिफरेंशिएशन हो रहा है, वो वेरिएबल इंडिपेंडेंट है, ठीक है ना। ये ध्यान रखना है, x हो y हो कुछ भी हो, जिसके रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन हो रहा है वो इंडिपेंडेंट है और वो और ऊपर वाला फिर डिपेंडेंट हो जाएगा, ठीक है। तो पहला इसमें कंडीशन लीनियरिटी के लिए पहले तो आप इसकी डिग्री वन होनी चाहिए, सबसे पहली बात डिग्री वन होना चाहिए। एक डिग्री वन से काम नहीं चलेगा, कई कंडीशन है, ठीक है ना। ये डिग्री वन होना चाहिए। दूसरी कंडीशन जो मैंने बताया आपका कि ये जो कोफिशिएंट है, ये पी नॉट आपका पी वन पी टू जो भी है, ये कोश, ये को, या जो, जो कोफिशिएंट जो है ना इसके, ये जो डेरिवेटिव के जो कोफिशिएंट हैं, ठीक है ना, ये जो है ना शुड बी द कांस्टेंट और इन इंडिपेंडेंट कांस्टेंट और इंडिपेंडेंट वेरिएबल, ठीक। या तो ये कांस्टेंट हो या ये आपका इंडिपेंडेंट वेरिएबल हो। ये P naught, P one, P two इस टाइप से जो भी हैं, ये जो प्रोडक्ट जो हो रहा है यहाँ, ये प्रोडक्ट जो है डेरिवेटिव का जो प्रोडक्ट है वो इंडिपेंडेंट वेरिएबल के साथ होना, होना चाहिए। दूसरी कंडीशन ये है। तीसरी कंडीशन, तीसरी कंडीशन है कि यहाँ पर कोई भी डेरिवेटिव का जो होल पावर है, होल एक्सपोनेंट है, वो वन से ग्रेटर नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। एनी, मैं अब इसी से लिख रहा हूँ, चलो, any, uh, derivative, any derivative, uh, any exponent, ऐसे लिखिए, any exponent, any exponent of, hmm, ऐसे, इसको ऐसे लिखिए, ऐसे नहीं, एक्सपोनेंट ऐसे लिखिए, exponent of any derivative should not more than one, one से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। Exponent of any derivative should not be, should not be more than one, ठीक है ना। आगे एक और है कंडीशन कि exponent, exponent of dependent variable, ठीक है ना, exponent of dependent variable should not be more than one. ये कुछ कंडीशंस हैं, ठीक। डिग्री कोई भी Differential Equation है उसको सबसे पहले तो आप, आ, पॉलिनोमियल फॉर्म में चेंज करो, अगर नहीं है तो, अगर है तो कोई बात ही नहीं है, अगर वो किसी रेडिकल साइन में है इन्वॉल्व या कोई रेडिकल साइन है या कोई फ्रैक्शन है पावर में, तो रेडिकल साइन और फ्रैक्शन से फ्री करिए और पहले आप पॉलिनोमियल में चेंज करिए उसको, ठीक है ना। उसके बाद में ही आप लीनियर एंड नॉन लीनियर के बारे, के बारे में बात करेंगे।
और अगर दे ही रखा है पॉलिनोमियल में तो कोई बात ही नहीं है, फिर डायरेक्ट आप फिर चेंज करने की कोई बात ही नहीं है, ठीक है। तो पहले आप पॉलिनोमियल में इक्वेशन का होना ज़रूरी है, उसके बाद में हम उस इक्वेशन में ये सारे पॉइंट्स देखेंगे, ये ऑब्जर्व करेंगे, उसके बाद हम ये सारे पॉइंट अगर सेटिस्फाइड हैं तब हम उस इक्वेशन को Linear Differential Equation कह सकते हैं। अगर ये फोर पॉइंट्स अगर सेटिस्फाइड हो रहे हैं, अकेले एक इस पॉइंट से काम नहीं चलेगा कि एक ये पॉइंट सेटिस्फाइड हो गया तो लीनियर हो गया, नहीं, या ये हो गया तो लीनियर हो गया, नहीं, ये आपके फोर पॉइंट्स, ये सारे पॉइंट्स अगर, अ, उसमें, अ, दिख रहे हैं, ये सारे पॉइंट्स सेटिस्फाइड हो रहे हैं, तब हम उस Differential Equation को जो पॉलिनोमियल फॉर्म में है उसको हम Linear Differential Equation कहेंगे। पहला क्या, डिग्री वन होना चाहिए उस डिफ-, अ, उसकी Differential Equation की। दूसरा P one, P two, P three जो भी है ये कांस्टेंट, जो डेरिवेटिव के साथ जो प्रोडक्ट लगा हुआ है, ठीक है ना, ये should be, should be the constant, constants हो ये, और इंडिपेंडेंट फॉर्म, ठीक है ना, और इंडिपेंडेंट फॉर्म हो, कांस्टेंट और, अरे ये क्या लिख दिया, हाँ, और independent variable, sorry independent variable के साथ होने चाहिए। P one, P, P naught, P one, P two should be constant, constant हो या आपका इंडिपेंडेंट वेरिएबल हो, इसके साथ ये प्रोडक्ट हो। कहने का मेरा मतलब है यहां y नहीं होना चाहिए, मतलब डिपेंडेंट वेरिएबल का प्रोडक्ट नहीं आना चाहिए, अगर वो आ गया तो लीनियर नहीं है, ठीक है। तीसरा, exponent of any derivative, exponent of any derivative should not be more than one. Exponent of any derivative, किसी डेरिवेटिव का जो एक्सपोनेंट है वो should not be more than one, two, three, four, ये नहीं चलेगा, होल स्क्वायर जो है वन हो, वन चलेगा। ऐसे ही exponent of dependent variable should not be more than one. और डिपेंडेंट जो वेरिएबल है, मान लो इसके साथ कहीं प्लस में लगा हुआ है डिपेंडेंट वेरिएबल, मान लो यहाँ पर y, तो y का स्क्वायर ऐसे ये नहीं चलेगा, y भी वन ही होना चाहिए और ये भी वन होना चाहिए, तब हम उसको डिफरेंशियल, Linear Differential Equation कहेंगे। और इनमें से कोई भी अगर एक पॉइंट भी अगर फॉलो नहीं कर रहा है, मान लो, मान लो ये दो कर रहे हैं, ये सारे के सारे कर रहे हैं, मान लो एक लास्ट वाला नहीं कर रहा है, कोई भी एक नहीं, एटलीस्ट मतलब ए, ए, कोई भी एक पॉइंट इसमें से नहीं फॉलो हो रहा है, तो हम उस इक्वेशन को क्या कहेंगे, Non linear differential equation. क्या कहेंगे? Non linear differential equation. बस ये ध्यान रखना है, linear differential equation, non linear differential equation. Clear हो गया? कहने का मतलब है कि ये सारे पॉइंट किसी Differential Equation में फॉलो हो रहे हैं तो इक्वेशन Linear Differential Equation है, और इनमें से कोई भी अगर एक भी पॉइंट फॉलो नहीं हो रहा है, और सभी हो रहे हैं, एक कोई सा भी एक पॉइंट, मान लो डिग्री जो है वन नहीं है तो नॉन लीनियर Differential Equation है, और डिग्री वन है मान लो, और ये भी पॉइंट, ये सारा यहाँ जो है ना इंडिपेंडेंट वेरिएबल है या प्रोडक्ट में या कोई कांस्टेंट है, ये भी हो रहा है, ये भी हो रहा है, ठीक है ना। और मान लो एक्सपोनेंट किसी डेरिवेटिव का एक्सपोनेंट अगर जो है उसका पावर वन से ज्यादा आ गया तो नॉन लीनियर, या एक्सपोनेंट ऑफ डेरिव आपका ये डिपेंडेंट वेरिएबल का should not be more than one, वो प्लस करके जैसे वाई स्क्वायर या कुछ आ गया तो नॉन लीनियर। बस ये है। अब देखो मैंने यहाँ कुछ इक्वेशन ये लिखी हैं, अब यार आप इनको देखिए। तो पहली इक्वेशन को देखिए जरा, इसकी डिग्री, इसका जो सभी चीजें देख सकते हैं, इसका ऑर्डर क्या होगा। देखो एक डेरिवेटिव ये रहा, एक डेरिवेटिव ये रहा, एक डेरिवेटिव ये रहा, तीन चार जब डेरिवेटिव है तो सबसे हाईएस्ट ऑर्डर में फिर कंपेयर करो, ये इसका ऑर्डर अंदर जो है यहाँ क्या है वन और ये वन, तो ऑर्डर यहाँ वन, यहाँ ऑर्डर टू, यहाँ ऑर्डर थ्री, तो ऑर्डर इसका थ्री हो गया। ठीक, डिग्री इसकी डिग्री, डिग्री क्या बताई थी, जो हाईएस्ट डेरिवेट, जो हाईएस्ट ऑर्डर है, मतलब हाईएस्ट ऑर्डर वाला जो डेरिवेटिव है उसका जो होल पावर है, तो हाईएस्ट ऑर्डर भाई ये तो नहीं, ये वाला है ना, तो इसका होल पावर कुछ नहीं तो क्या होगा, वन होगा ना, तो वन, या क्या हाईएस्ट पावर अगर होगा तो क्या होगा, या वन लगा सकता हूं, तो डिग्री इसकी वन हो गया। ठीक है, तो ऑर्डर डिग्री हमने इसका निकाल दिया, चलो ये हो गया। अब आप ये देखिए कि इसमें ये लीनियर है, ये लीनियर है या नॉन लीनियर है, ये चेक करना है। तो देखिए जरा ये पॉइंट फॉलो हो रहा है कि नहीं हो रहा है इस इक्वेशन में। डिग्री इसकी वन है, पहला पॉइंट सही काम कर रहा है। दूसरा P naught, P one, P two, जो ये कोफिशिएंट, ये जनरल फॉर्म में मैंने बताया था। देखो यहाँ कोफिशिएंट यहाँ क्या है वन, कुछ नहीं है तो वन होगा, कांस्टेंट टर्म है, चलेगा। यहाँ भी वन, ठीक है ना, यहाँ भी वन, ये सब, तो ये भी फॉलो हो रहा है, ये भी हो रहा है, ये भी हो रहा है। अब जरा तीसरे पॉइंट पर आए कि exponent of any derivative should not be more than one.
देखिए जरा, इसका होल जो एक्सपोनेंट है पावर, इसका क्या है वन, इसका कुछ नहीं है तो क्या है वन, और यहाँ क्या हो गया, वन से ज्यादा हो गया, टू हो गया। तो ये पॉइंट भी फॉलो हो रहा था, पहला भी हो रहा था, सेकंड वाला भी हो रहा था, थर्ड वाला पॉइंट जो है उसने काम खराब कर दिया। Exponent of any derivative should not be more than one, one से ज्यादा नहीं होना चाहिए, लेकिन यहाँ वन से ज्यादा है, टू है। या एक ये लास्ट पॉइंट भी है ऐसा ही, बिल्कुल जैसे एक्सपोनेंट ऑफ एनी डेरिवेटिव हो या एक्सपोनेंट ऑफ, अ, डिपेंडेंट वेरिएबल हो, ये क्या है, डिपेंडेंट वेरिएबल, डिपेंडेंट वेरिएबल हो चाहे, ठीक है ना, डी वी लिख दिया मैंने। डिपेंडेंट वेरिएबल का भी वो हो जाएगा, जैसे y है मान लो डिपेंडेंट वेरिएबल, तो y का कहीं प्लस करके ऐसे स्क्वायर ऐसे नहीं दे रखा हो, या y क्यू ऐसे हो, नहीं, काम खराब हो जाएगा। तो देखो ये यहाँ फॉलो नहीं कर रहा है, this means non linear differential equation. क्या हो गया ये, non linear, non linear differential equation. Clear हो गया। और मान लो ये पॉइंट फॉलो होता है यहाँ पर, ये भी इस, यहाँ ये नहीं होता, ये टू की जगह पर यहाँ वन होता, तो फिर लास्ट वाले पॉइंट को देखते हैं हम। लास्ट का क्या है कि y जो है कहीं अलग से कहीं दिख रहा है क्या। अब देखो यहाँ तो, यहाँ क्या है, यहाँ तो, यहाँ y और y तो है ही नहीं ना। यहाँ पहले तो इसको, इसमें ये देखिए आप जरा कि यहाँ इंडिपेंडेंट वेरिएबल क्या है, यहाँ पर इंडिपेंडेंट वेरिएबल यहाँ पर t है, ठीक है ना, ये इंडिपेंडेंट वेरिएबल है और x यहाँ पर डिपेंडेंट वेरिएबल है, ठीक है ना, ये देखना है, y से मतलब नहीं। यहाँ x जो है, अभी x जो है यहाँ प्लस के करके x जो है, ये जो, ये x जो है यहाँ पर ऐसा होता कि x स्क्वायर या प्लस या माइनस एक्स क्यू, ऐसा कहीं इसमें कोई टर्म अटैच है क्या, नहीं है ना, ठीक है ना। यहाँ वेरिएबल, ये ऊपर वाला वेरिएबल डिपेंडेंट, नीचे वाला इंडिपेंडेंट, बस ये ध्यान रखना, ऊपर नीचे का, ऊपर डेरिवेटिव में डिपेंडेंट, नीचे इंडिपेंडेंट, बस। अब वेरिएबल बदलते रहेंगे, कुछ भी हो सकते हैं, टी हो सकता है, एस हो सकता है। अब यहाँ टी है तो टी है तो यहाँ ये कहें एक्स नहीं, एक्स, एक्स वाई रहते हैं जनरली, लेकिन यहाँ कुछ भी हो सकता है। तो अब ये टी हो गया यहाँ इंडिपेंडेंट और एक्स हो गया डिपेंडेंट, तो एक्स कहीं नहीं है ना, ठीक है ना। तो ये आपका, अगर देखो यहाँ ऐसा होता कि ये अगर वन होता तो फिर ये लीनियर हो जाती, कहने का मेरा मतलब ये है Linear Differential Equation हो गई होती है, लेकिन ऐसा नहीं है, यहाँ टू है, ठीक है। अच्छा अब देखिए जरा सेकंड वाले को, यहाँ इंडिपेंडेंट वेरिएबल, यहाँ देखो एक्स है, ये इंडिपेंडेंट वेरिएबल और ये आप वाई यहाँ पर डिपेंडेंट वेरिएबल। क्लियर हो गया? पहले तो इसको पहचानो। अच्छा अब देखो यार इस इक्वेशन को जरा देखिए अब जरा, इसमें एक ही डेरिवेटिव है, एक ही डेरिवेटिव है, इसका ऑर्डर टू, इसमें ऑर्डर क्या है इसका टू है, और हाईएस्ट ऑर्डर जो है यही अकेला ही है, तो इसी का जो होल पावर है वो क्या होती है डिग्री, तो डिग्री क्या हो गई यहाँ पर वन हो गया। तो देखो डिग्री इसकी वन है, ये पहला पॉइंट फॉलो हो रहा है। पी नॉट ये सब जो है ये कोफिशिएंट देखें जा रहा है, यहाँ क्या है, यहाँ कुछ नहीं वन है, यहाँ क्या है वाई के साथ फोर है, ठीक, ये भी पॉइंट फॉलो हो रहा है, ये भी हो रहा है। लास्ट वाला देखें जरा, ये वाला exponent of any derivative should not be, तो एक्सपोनेंट मोर देन नहीं है, ये भी फॉलो हो रहा है। लास्ट वाला एक्सपोनेंट ऑफ आपका dependent variable should not be more than one, dependent variable क्या है यहाँ पर वाई है, तो वाई जो है देखो यहाँ प्लस फोर वाई करके, तो वाई की पावर यहाँ क्या है वन है, तो वन चलेगा, मोर देन वन नहीं चलेगा, मोर देन वन नहीं चलेगा, ठीक। तो सारे पॉइंट फॉलो हो रहे हैं इसमें, देखिए जरा डिग्री वन, कोफिशिएंट जो है ना वो भी आपका कांस्टेंट वन हो ये। तीसरा exponent of any derivative should not be, तो यहाँ एक ही एक ही डेरिवेटिव उसका भी पावर होल पावर अगर करें तो क्या है वन है, ठीक। ये तो टू तो इसका डेरिवेटिव वो है आपका ऑर्डर है, ये नहीं काउंट करना, उसका होल जो एक्सपोनेंट है उसकी बात कर रहा हूँ, वो भी वन है, और ये डिपेंडेंट वेरिएबल जो है वो भी पावर वन है, मीन्स लीनियर, क्या है Linear Differential Equation, ठीक, क्लियर हो गया। अब इसको देखें जरा थर्ड वाले को, थर्ड वाले में देखें जरा, पहले तो ये चेक करें इंडिपेंडेंट डिपेंडेंट का मतलब क्या है कि यहाँ देखो फिर वही x independent y dependent variable, clear हो गया। अच्छा तो इसका ऑर्डर टू और डिग्री, भाई ये ऑर्डर फर्स्ट है, ये ऑर्डर टू है, तो ये इसका ऑर्डर टू और ऑर्डर जो टू वाला जो डेरिवेटिव उसी का होल पावर वन होती है, तो डिग्री इसकी वन हो गया, ठीक है ना। आपका ऑर्डर यहाँ पर टू और डिग्री वन, क्लियर। तो पहला पॉइंट फॉलो हो रहा है इसमें, लीनियरिटी के लिए हम बात कर रहे हैं। पी वन ये सब जो है आपका ये क्या होने चाहिए, कांस्टेंट हो या इंडिपेंडेंट वेरिएबल हो प्रोडक्ट में, ये P naught P one P two ये कांस्टेंट हो या इंडिपेंडेंट वेरिएबल हो प्रोडक्ट में, तो देखें जरा कांस्टेंट हो या इंडिपेंडेंट वेरिएबल, ठीक है। तो अब आप देखें यहाँ पर, देखो यहाँ ये इंडिपेंडेंट वेरिएबल, तो यहाँ ये, ये तो काम सही है, लेकिन यहाँ काम जो है देखना जरा, यहाँ क्या हो गया, यहाँ प्रोडक्ट में इंडिपेंडेंट वेरिएबल, यहाँ प्रोडक्ट में इंडिपेंडेंट वेरिएबल और यहाँ डिपेंडेंट वेरिएबल भी आ गया, तो यहाँ काम खराब हो गया, यहाँ काम खराब हो गया। This means non linear differential equation. कैसी हो गई ये? Non linear differential equation, ठीक है ना। Y नहीं आना चाहिए, डिपेंडेंट नहीं आना चाहिए, ठीक। और डिपेंडेंट कहीं अलग से प्लस माइनस के साथ, x more than one exponent के साथ भी नहीं होना चाहिए। अकेला जो डिपेंडेंट वेरिएबल, वो ये लास्ट वाला पॉइंट ये है, वो डिपेंडेंट वेरिएबल यहाँ प्लस माइनस के साथ, जैसे y है ये, और यहाँ y जो इसी में अगर मैं लिख दूँ आगे, ऐसा नहीं होगा ये, ये अगर आगे चल के और ये प्लस करके इसी में लिखा है y स्क्वायर, तब भी ये नॉन लीनियर हो जाती। लेकिन ये नहीं है, तो यहाँ ये भी तो कंडीशन है कि कांस्टेंट हो या इंडिपेंडेंट वेरिएबल हो प्रोडक्ट में, लेकिन यहाँ ये इंडिपेंडेंट वेरिएबल यहाँ तो था, लेकिन यहाँ डिपेंडेंट भी हो गया, काम खराब हो गया, नॉन लीनियर, ठीक। आगे वाला ये, ये वाली देखें जरा, अब देखो यहाँ क्या उल्टा हो रहा है, यहाँ आप देखो डिपेंडेंट वेरिएबल क्या है, y, वो डिपेंडेंट वेरिएबल यहाँ उल्टा हो गया, x हो गया, ये डिपेंडेंट वेरिएबल हो गया, क्यों ऊपर है ना, और ये क्या आपका इंडिपेंडेंट वेरिएबल, ठीक, इंडिपेंडेंट वेरिएबल है यहाँ, y क्या है, इंडिपेंडेंट वेरिएबल है, y नीचे आ रहा है ना, जिसके रेस्पेक्ट में हो रहा है, रेस्पेक्ट में किसके हो रहा है, y के में हो रहा है, यहाँ y, ये डेरिवेटिव किसके रेस्पेक्ट में, y के रेस्पेक्ट में, ठीक है ना। तो ये आपका, अब देखो फिर से चेक करें इसको, डिग्री क्या है इसकी, ऑर्डर क्या है टू, डिग्री क्या है यहाँ, होल पावर वन, पहला पॉइंट फॉलो कर रहा है। दूसरा, कांस्टेंट हो प्रोडक्ट में या इंडिपेंडेंट वेरिएबल, इंडिपेंडेंट यहाँ कंफ्यूजन में हो जाते हैं स्टूडेंट जो है कि ये वाई तो डिपेंडेंट, जनरली डिपेंडेंट डिपेंडेंट सोचते हैं ना, ये नीचे आ रहा है ना, तो इसके साथ ही प्रोडक्ट है ना, ये प्रोडक्ट है भाई, इंडिपेंडेंट के साथ तो वाई प्रोडक्ट हो सकता है, इंडिपेंडेंट वेरिएबल के साथ या कांस्टेंट टर्म, और इज इक्वल आगे, आगे भी देखिए जरा, वाई स्क्वायर प्लस वन, अब ये वाई जो है वो इंडिपेंडेंट का पावर हो सकती है वन से ग्रेटर, इंडिपेंडेंट की बात नहीं कर रहा हूं मैं, डिपेंडेंट पॉइंट क्या लिखा है मैंने, dependent, exponent of dependent variable should not be more than one. यहां क्या है, इंडिपेंडेंट की पावर जो है मोर देन वन है, तो ये चलेगा, लेकिन डिपेंडेंट यहाँ एक्स होता, अगर ऐसा होता, यहाँ ऐसा होता कि एक्स स्क्वायर ये होता, तो ये नॉन लीनियर हो गया होता, ठीक, लेकिन ये ऐसा नहीं है, तो सारे पॉइंट्स फॉलो हो रहे हैं। देखो डिग्री इसकी वन, P one P naught, P one P two जो है वो क्या है आपका, कांस्टेंट हो या इंडिपेंडेंट। तो देखो वाई इंडिपेंडेंट है तो ये वाई के साथ प्रोडक्ट है, चलेगा। दूसरा पॉइंट भी फॉलो हो रहा है। तीसरा, exponent of any derivative should not be, कोई एक्सपो, एक्सपोनेंट है जिसकी पावर वन से ग्रेटर हो, ऐसा कुछ नहीं है, यही अकेला एक्सपोनेंट है, ओ, सॉरी यही एक अकेला डेरिवेटिव है, यही अकेला डेरिवेटिव है और इसकी भी पावर क्या है, कुछ नहीं है तो वन है, ठीक है ना, डिग्री वन है ना, डिग्री वन है, वो अकेला ही है और कोई अदर एक्स, डेरिवेटिव ऐसा नहीं है जिसकी जिसका एक्सपोनेंट ऐसा कोई अलग डेरिवेटिव, जैसे यहाँ था अलग से कोई डेरिवेटिव था उसका पावर जो है वन से ग्रेटर था, पावर मतलब एक्सपोनेंट, एक्सपोनेंट भी बोल देते हैं उसको, ठीक है, नहीं है, वो भी नहीं है। Exponent of dependent variable, dependent variable का एक्सपोनेंट नहीं है, इंडिपेंडेंट का है, ये क्या है, इंडिपेंडेंट वेरिएबल है ये, या डिपेंडेंट वेरिएबल, तो ये क्या हो गई, लीनियर हो गई। क्लियर हो गया, Linear Differential Equation, ठीक, ये मामला है इसका। तो क्लियर हो गया Linear Differential Equation कैसे कहते हैं और नॉन Linear Differential Equation कैसे कहते हैं। तो हम किसी इक्वेशन को, वो इक्वेशन पहले तो पॉलिनोमियल फॉर्म में हो, पॉलिनोमियल मीन्स डेरिवेटिव का पॉलिनोमियल, ठीक है, पॉलिनोमियल का मतलब पावर जो है वो होल नंबर्स का सेट होना चाहिए, और उसको क्लियर समझ लीजिए, ठीक है। तो पॉलिनोमियल में हो तो बहुत बढ़िया, नहीं है अगर कोई रेडिकल साइन या कोई पावर्स फ्रैक्शन में है तो उसको वहाँ से रिमूव करिए, free from radicals and fractions, ठीक है ना। उसके बाद फिर ऐसा हो जाएगा, उसमें फिर ये सारे पॉइंट जो चार जो मैंने लिखे हैं, ये सारे पॉइंट जो चारों पॉइंट उसमें, उसमें सेटिस्फाइड हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं। अगर ये चारों पॉइंट सेटिस्फाइड हो रहे हैं तो इक्वेशन लीनियर है, और इनमें से कोई भी एक पॉइंट फॉलो नहीं कर रहा है, मान लो ये, ये कर रहे हैं, ये तीन कर रहे हैं, एक ये नहीं कर रहा है, नॉन लीनियर। ये ऊपर वाला कर रहा है, ये भी कर रहा है, ये सब कर रहा है, ये लास्ट वाला नहीं कर रहा है, नॉन लीनियर। कोई इन चारों में से कोई एक फॉलो नहीं कर रहा है तो नॉन लीनियर, और ये सारे के सारे कर रहे हैं लीनियर, बस ये है। तो ये क्लियर हो गया होगा। आज के लिए बस इतना ही। और ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसको लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन बटन दबाना मत भूलिए और इस वीडियो को शेयर भी करिए। Thank you.